हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एस फ्रेंड्स में। एंड यहाँ पे अब हम डिस्कस करने वाले हैं चीन के wolf warrior diplomacy के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है खासकर India और दुनिया भर के जो देश हैं उनके लिए, क्योंकि जो China है खासकर कोविड नाइन्टीन के बाद से इसने अपनी जो diplomacy है उसको काफ़ी तीव्र और तेज़ कर दिया है। ठीक है, तीव्र और तेज़ का अलग यहाँ मीनिंग है। यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर जो है वो खासकर चीन की जो है उसने अपनी गतिविधियों में काफ़ी तीव्रता लाई है और कड़े रुख अपना रही है जो भी देश इनके खिलाफ कोई भी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। संदर्भ में अगर देखें हम किस संदर्भ में हम इसकी बात कर रहे हैं तो राष्ट्रपति Xi Jinping जो हैं उन्होंने चीन की जो कूटनीति है उसके संचालन और बदलाव के जो अपन नियम अपनाए हैं उसको लेकर, तो ये वुल्फ है अक्सर असल में क्या, यहाँ पे देखिए एक युद्ध का भेड़िया ये कहा जाता है जिसको, उसी से संबंधित है। इसके अलावा ध्यान रखिएगा ये जो भेड़िया योद्धा का जो मैटर है यहाँ पे, ये देखिए एक फिल्म से प्रभावित है। 2015 में एक फिल्म आई थी जिसमें दिखाया गया था कि कुछ पश्चिमी यूरोप के लोग और अमेरिकन लोग जो हैं वो भाड़े के लिए काम करते हैं चीन के खिलाफ। ठीक है, तो ये देखिए ये मूवी जो थी ये चीन में रिकॉर्ड तोड़ दिया था इसने, बहुत सारे लोगों को पसंद आया था, चीन में रिकॉर्ड तोड़ कमाई की थी। उसी के बाद से जब कोविड नाइन्टीन आया उसके कुछ एक दो साल पहले से ये ऐसे कॉन्सेप्ट बनते जा रहे थे, खासकर लोगों जो चीन के नागरिक हैं उनमें राष्ट्रवाद के प्रति प्रेम जगाना और उसके अलावा यूरोप और पश्चिमी देश जो हैं उनके प्रति थोड़ा सा नकारात्मक जो रवैया है उसको दिखाने का प्रयास किया गया था इस फिल्म के माध्यम से। तो बाद में क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने भी यही पॉलिसी अपनाई और उसी फिल्म से संबंधित नाम भी रखा और चीज़ों को उसी तरीके से सेट करना शुरू किया कि पश्चिम के जो लोग हैं वो चीन के प्रति नकारात्मक रवैया अपनाते हैं। ठीक है, तो इन्हीं चीज़ों को लेकर ये चीज़ें लाई गई और बाद में इनको wolf warrior या युद्ध भेड़िया का नाम दिया गया। विशेषताओं के बारे में बात करें तो अभी फ़िलहाल ये जो विशेषता है इसकी सार्वजनिक क्षेत्र में चीन की किसी भी आलोचना का सामना करने के लिए इसको लाया गया है। कोविड नाइन्टीन के बाद में देखिए बहुत सारे देशों ने आरोप लगाया कि ये जो वायरस है वो चीन से निकल के आ रहा है। खासकर Australia पे इसने चीन ने काफ़ी कड़ी प्रतिक्रिया दी जब Australia ने कहा कि स्वतंत्र जांच किया जाना चाहिए कि ये वायरस कहाँ से आया, तो चाहे चीन ने काफ़ी कड़ी आलोचना की थी Australia की। अब इक्कीसवीं सदी में इसके क्या महत्व हैं भेड़िया योद्धा कूटनीति के, तो देखिए चीन के राज, राजनयिक हैं, यानी कि जो भी वहाँ पे पॉलिसी मेकर हैं, राजनेता हैं, उनके द्वारा टकराव की बयानबाजी का इस्तेमाल करना, ज़बरदस्ती का व्यवहार करना, चीनी सरकार और उसकी नीतियों की किसी भी कथित आलोचना का जोरदार निंदा करना, उसके अलावा इंटरव्यू और सोशल मीडिया में भी विवाद जो है उसको टैकल करने का प्रयास किया जाता है। अब इन चीज़ों से एक उदाहरण के तौर पे समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि कोई भी देश, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप जब राष्ट्रपति थे अमेरिका के, तो वहाँ पे अक्सर वो चीन के प्रति प्रति उल्टा सीधा बयानबाजी करते रहते थे। तो चीन कभी-कभी होता था कि सॉफ्ट पावर के रूप में वो कभी-कभी रिप्लाई नहीं करता था, लेकिन अब क्या है कि अगर कोई भी देश कुछ भी चीन के प्रति बोलेगा तो तुरंत वहाँ से रिप्लाई आएगा। वहाँ की foreign ministry हो या फिर अन्य जो भी मंत्रालय हैं, अपने अपने हिसाब से उसको तुरंत और तुरंत ट्रैक टैकल करेंगे। उसके अलावा चीन ने क्या किया है कि विदेश नीति के तौर पर जो चीनी डायस्पोरा है, ध्यान होगा आपको कि India के जैसे ही चीन की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, तो चीन के लोग भी बहुत सारे देशों में रहते हैं। तो क्या किया जा रहा है, चीन के लोगों को जो गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है, डायस्पोरा जो दूसरे देशों में रह रही है उनको भी कह रही है कि वो अपने देश के प्रति जो राष्ट्रीय वफादारी है, जातीय वफादारी है, उसको थोड़ा मजबूत बनाएं, देश के प्रति अपना थोड़ा वफादारी दिखाने का प्रयास करें। अब यहाँ पे देखिए एक बियर के माध्यम से समझाया जाता है। चीन का जो पोलर बियर है वो काफ़ी फेमस है, आप सबने देखा होगा कि वहाँ पे किस प्रकार से ये होते हैं। तो उसी के अंदर एक भेड़िया बनाया गया है कि किस प्रकार से देखने से ऊपर से तो बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट लगता है, लेकिन अंदर से उसकी जो नीतियाँ हैं वो बहुत ही कटी कटी कटीली कह सकती हैं, या फिर वो बहुत ही ख़तरनाक है। 1970-80 के दशक में भी कुछ ऐसे ही नियम अपनाए गए थे, जब देंग सियाओपिंग वहाँ पे राजनयिक थे, उसके उन सब उस समय ये चीन पर क्या करती थी, आ, कुछ पॉलिसी अपनाई थी जिसमें पर्दे के पीछे रहकर काम करना, विवाद से बचना, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और बयानबाजी का के पक्षधर रहने का प्रयास किया जाता। लेकिन ये अब ये बिल्कुल उल्टा कर दिया गया है। अब क्या है, अब अलग-अलग देशों में जो प्रमुख देश के यहाँ पे कुछ बताया जा रहा है कि प्रमुख देश के कूटनीति क्या कहते हैं। तो यहाँ पे मेजर कंट्री diplomacy के बारे में बात की जा रही है कि Xi Jinping का जो मेजर कंट्री कंट्री diplomacy है उसमें क्या किया जाएगा कि चीन की विदेश नीति के संदर्भ में अब चीन के लिए अधिक सक्रिय भूमिका का आह्वान किया जाएगा लोगों से कि जो भी राष्ट्रीय लोग हैं वो कम से कम ऐसे लोगों से बचने का प्रयास करें, ऐसी विचारधारा से बचने का प्रयास करें जो पश्चिमी लोगों से प्रभावित है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में सुधार करने का प्रयास किया जाएगा, पश्चिमी के साथ खुली वैचारिक प्रतिस्पर्धा में शामिल हुआ जाएगा और चीन की बढ़ती शक्ति और स्थिति के अनुसार वैश्विक मामलों में अधिक जिम्मेदारी ग्रहण करना, इन ये सारे इनकी कूटनीतिक प्रयास होंगे। उदाहरण के तौर पे अगर हम देखें तो उदाहरण के तौर पर चीन की जो विदेश मंत्री मंत्रालय है उसने अमेरिका, भारत, Australia और अन्य देशों के खिलाफ कड़ा रुख अपनाया था हाल ही के दिनों में।
इसके अलावा पिछले साल अप्रैल के महीने में देखेंगे तो चीन ने क्या किया था, एक वियतनामी जहाज़ जो कि मछली मार पकड़ने के लिए गया था उसको मारकर डुबो दिया था। बाद में चीनी मंत्रालय ने कहा था कि ये उसका खुद का क्षेत्र है और यहाँ पे वो वियतनामी जहाज़ जो है वो अवैध रूप से प्रवेश कर रहा था। इसके अलावा दक्षिण चीन सागर में 80 द्वीपों का इसने नाम बदल दिया, जिससे अन्य देश काफ़ी गुस्सा हुए थे जो उसके आसपास हैं। इसके अलावा चीन ने कई जगहों पर भारत में भी घुसने का प्रयास किया। तो ये उसी वुल्फ पॉलिसी की ही एक कड़ी है। Okay, and wolf warrior diplomacy के उदय के कारणों के बारे में अगर हम जानना चाहें तो यहाँ पे देखिए 2010 के बाद से ही क्या हुआ कि चीन की जीडीपी जो थी वो काफ़ी तेज़ी से जब बढ़ना शुरू हुई तो जापान को भी पीछे छोड़ दिया। तो चीन के देखिए अगर हम दुश्मनों की बात करें, जो चीन के लोग खुद को अपना दुश्मन समझते हैं, तो वर्षों से उनका लड़ाई जो था देखिए भारत से नहीं था, जो भी उनकी मेन जनसंख्या थी वो जापान के आसपास और रूस के दक्षिणी तटों के आसपास थी। तो लेकिन रूस के आसपास का जनसंख्या बहुत कम थी। तो चीन और जापान के लोग आपस में बहुत सारा लड़ाई किए, बहुत सारे युद्ध हुए चीन जापान के बीच। इसलिए देखिए चीन के जो नागरिक हैं, लोकल नागरिक, वो भारत को कभी अपना दुश्मन नहीं मानते। हम भले से चीन के लोगों को देखकर अपना बड़ा दुश्मन मानते हैं कि यार चीनी है ये, लेकिन ऐसा वहाँ पे नहीं देखने को मिलता। आम नागरिक जो है वो जापान के लोगों से काफ़ी खफा रहते हैं कि इन्होंने हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा यातनाएँ की हैं। अब इसके अलावा जो पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं अमेरिका के सी जिन ये डोनाल्ड ट्रंप जी, इन्होंने काफ़ी परेशान किया था कोरोना को। कोरोना के दौरान वहाँ पे बहुत सारे आरोप लगाए डोनाल्ड ट्रंप ने कि ये चीन के वजह से हो रहे हैं। इसके अलावा देखिए चीन ने बहुत सारे देशों से व्यवहार ख़राब किए कोरोना वायरस के दौरान। अब जवाब के तौर पे हम देखें तो वुल्फ योद्धा नीति जो है वो एक कड़ी मजबूत प्रतिक्रिया बन गई है अन्य देशों के खिलाफ। अब Australia के खिलाफ हमने बताया कि काफ़ी कड़ा विरोध अपनाया था इसने, जब Australia ने कहा कि इसकी स्वतंत्र जांच होनी चाहिए। इसके बाद क्या हुआ कि द्विपक्षीय संबंधों को लेकर नकारात्मक प्रभाव आने वाले समय में हो सकता है China पे पड़ने। ताइवान के अगर देखें तो ताइवान ने भी क्या किया कि कैट वॉरियर diplomacy स्टार्ट कर दिया है। अब ये दो चीज़ें देखिए फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के लिए इम्पोर्टेंट है कि wolf warrior जो diplomacy है वो किस देश द्वारा अपनाई गई है या या फिर कैट वॉरियर diplomacy जो है वो किस देश के द्वारा अपनाई जा रही है, तो इन दोनों को भी ध्यान रखना है। अब ताइवान क्या कर रहा है कि कैट वॉरियर diplomacy के माध्यम से उन्नत अर्थव्यवस्था, लोकतंत्र और मानवाधिकारों के सम्मान से संबंधित कार्य कर रहा है। सो अभी के लिए इतना ही था इस आर्टिकल में। Thank you.